Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी English एडुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूं क्लास 11th की जो आपकी हॉर्नबिल बुक है उसकी poem number 2 which is the laburnum top. और इस पोम के कवर करेंगे आज हम MCQs यानी multiple choice questions. So let's begin with our first question. What is described by the word stokes in the poem? आपकी पोम में एक वर्ड यूज किया गया which is Stokes. तो इस स्टोक्स का मतलब क्या है? तो स्टोक्स माने कि जब आप किसी चीज़ को फिल कर रहे हो, तो जिस तरीके से बर्ड आती है लेबरनम ट्री के टॉप पे और अपनी नेस्ट में बैठे छोटे-छोटे चिक्स यानी अपने छोटे-छोटे बच-, बच्चों के लिए दाना लाती है, तो जब वो दाना उनको खिलाती है यानी उनको वो स्टोक कर रही है, यानी she is acting, uh, as a engine, जो उसको स्टोक कर रही है यानी उनमें फ्यूल डाल रही है, बच्चों में जो खाना डाल रही है उनके लिए जो दाना लाई है उससे हम कहते हैं स्टोक करना, यानी वो अपने बच्चों को फीड करा रही है। ओके, सो ऑप्शन है थॉर्न्स इन द ट्री। इस स्टोक का मतलब है ट्री में जो थॉर्न्स है, जो कांटे हैं, उसकी बात हो रही है, बिल्कुल भी नहीं। स्टोक्स का मतलब थॉर्न्स बिल्कुल नहीं होता। Bird feeding her young ones, इसका मतलब है कि गोल्डफिंच बर्ड आई है और अपने यंग वंस यानी अपने बच्चों को फीड कर रही है, जो उनके लिए दाना लाई है उनको स्टोक कर रही है, यानी कि उनका पेट भरवा रही है। Okay, so yes this can be an option. आगे ऑप्शन देखते हैं। ब्रांचेस, क्या स्टोक्स का मतलब ब्रांचेस टहनियाँ होता है? बिल्कुल भी नहीं होता। Option number D none of the above, यानी इनमें से कोई भी नहीं, तो ये ऑप्शन भी नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number B, bird feeding her young ones. Okay, next question, who is the poet of the laburnum top? ये जो पोम है the laburnum top, उसके पोएट कौन है, यानी किसने ये पोम लिखी है? चार ऑप्शंस हैं, William Blake, B Robert Frost, D Ted Hughes या डी जॉन कीट्स। तो हमें, हमने ये पूरी पोम पढ़ी हुई है और हमें पता भी है और हमने स्टडी किया है, तो हमें पता है कि option number C Ted Hughes is the right option to this question. तो यही पोएट है हमारी पोम the laburnum top के। So option number C is the right option to this question. Next, why did the goldfinch bird came towards the tree? ये जो गोल्डफिंच बर्ड है ये ट्री यानी जो लेबर्नम ट्री है इसके पास आ क्यों रही है? तो वो इसीलिए आ रही है क्योंकि इसी बर्ड, इसी ट्री के टॉप पे घनी ब्रांचेस के बीच में इसका नेस्ट है, जहाँ पे इसके छोटे-छोटे यंग वंस यानी बच्चे हैं। ओके, तो उनको फीड कराने, उनको दाना देने के लिए वो उनके पास आ रही है। सो ऑप्शंस है टू मेक अ नेस्ट, अपना नेस्ट बनाने के लिए आ रही है क्या? नहीं, उसका नेस्ट ऑलरेडी बना बनाया वहां पर है, पहले से उसने बना के रखा है, तो बनाने के लिए नहीं आ रही है। In order to teach her young ones how to fly, वो वहां इसीलिए आ रही है ताकि वो अपने छोटे-छोटे बच्चों को फ्लाई करना यानी उड़ना सिखाए। तो ये भी इसीलिए भी नहीं आ रही, क्यों? क्योंकि अभी तो उसके बच्चे बहुत ही छोटे हैं, नेस्ट में ही रहते हैं।
To feed her young ones, अपने बच्चों को फीड करने के लिए यानी उनको दाना देने के लिए आ रही है, जो उनके लिए वो ढूंढ ढूंढ के ला रही है। तो यस, वो ट्री के पास इसीलिए आ रही है क्योंकि उसमें नेस्ट है उसका, और नेस्ट में उसके बच्चे अपने बच्चों को, अपने यंग वंस को दाना देने के लिए, फीड करने के लिए वो आ रही है। So yes, this is the right option to this question. All of the above हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है, which is option number C. Okay, next question, about which bird are we talking in the poem? ये जो पोम है इसमें हम कौन सी बर्ड के बारे में बात कर रहे हैं? तो हम बात कर रहे हैं गोल्ड फिंच बर्ड के बारे में। ओके, अभी हमने आपको बताया भी था। सो ऑप्शंस है पीकॉक, क्या पीकॉक के बारे में बात कर रहे हैं? बिल्कुल भी नहीं, ऐसा कुछ मेंशन नहीं है पोम में। Goldfinch bird, yes, goldfinch bird के बारे में बात हो रही है। Humming bird, no. Cuckoo, no. So answer है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि गोल्डफिंच बर्ड। इसी बर्ड के बारे में बात हो रही है और इसी बर्ड का नेस्ट है लेबर्नम ट्री के टॉप में। Next question, what role does the tree play for the goldfinch bird? ये गोल्डफिंच बर्ड के लिए ट्री कौन सा रोल प्ले कर रहा है? अब गोल्डफिंच बर्ड जो है उसका नेस्ट है इस लेबर्नम ट्री में, तो उसके लिए वो क्या प्रोवाइड कर रहा है? शेल्टर, यानी उसके और उसके बच्चों के रहने की जगह दे रहा है ये ट्री। तो ये ट्री क्या रोल प्ले कर रहा है गोल्डफिंच बर्ड के लिए? उसके लिए as a shelter role play कर रहा है, यानी कि वो उसको शेल्टर दे रहा है रहने के लिए, नेस्ट और घर दिया है उसने रहने के लिए बर्ड को। तो क्या रोल प्ले कर रहा है? ऑप्शन देखते हैं। एज अ सपोर्टर, वो उसको सपोर्ट कर रहा है क्या? बी एज अ शेल्टर, क्या वो उसको शेल्टर दे रहा है? As a means to feed her baby, एक ऐसी चीज जिसमें से उसके बेबीज को फीड करने के लिए दाना मिल रहा है। तो ये ऑप्शन तो बिल्कुल नहीं हो सकता, क्यों? क्योंकि दाना तो वो बाहर से ढूंढ ढूंढ के ला रही है, उस ट्री में से उसको दाना नहीं मिल रहा। नन ऑफ द अबव हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is as a shelter. Shelter दे रहा है तो अपने आप ही वो सपोर्टर भी बन जाएगा, यानी अपने आप ही वो एज अ सपोर्ट करने वाली चीज बन जाएगी गोल्डफिंच बर्ड के लिए। So option number B is the right option to this question, as a shelter. Next, what is described as engine in the poem? आपकी पोम में एक वर्ड यूज हुआ है इंजन। ये इंजन किसको डिस्क्राइब करने के लिए वर्ड यूज हुआ है? तो इंजन यहाँ पे बोला गया है हमारी गोल्ड फिंच बर्ड को। जैसे कि एक मशीन को चलने के लिए एक इंजन की जरूरत होती है, बिना इंजन के मशीन नहीं चल सकती, उसी तरह जो गोल्ड फिंच बर्ड का जो नेस्ट है और उसमें रहने वाले उसके यंग वंस, उसके जो बच्चे हैं, वो जिंदा नहीं रह सकते जब तक गोल्ड फिंच वहां पे आके उनके लिए दाना नहीं लाएगी या उनको फीड नहीं कराएगी, उनको खाना नहीं खिलाएगी।
तो जैसे एक मशीन को चलने के लिए उसके इंजन की ज़रूरत होती है, एग्जैक्टली उसी तरह एक नेस्ट में रहने वाले बच्चे को सर्वाइव करने के लिए और उसके बच्चों को जिंदा रहने के लिए उसकी, उनको उनकी माँ की यानी गोल्डफिंच बर्ड की ज़रूरत है, जो कि दाना लाएगी और उनका पेट भरवाएगी। तो एक मशीन के लिए जैसे इंजन की ज़रूरत होती है, उस नेस्ट के सर्वाइवल के लिए गोल्डफिंच बर्ड की ज़रूरत है। इसीलिए गोल्डफिंच बर्ड को कंपेयर किया गया है एक इंजन के साथ। सो ऑप्शंस है कि इंजन का मतलब यहाँ क्या है पोम में, मशीन, नो। इंजन किसको बोला गया है, यंग वंस को, नहीं, यंग वंस को नहीं बोला गया। गोल्डफिंच बर्ड को, यस, गोल्डफिंच बर्ड को बोला गया है कि वो इंजन है अपने नेस्ट के लिए। लेबर्नम ट्री को नहीं, लेबर्नम ट्री तो उसको एज ए शेल्टर प्रोवाइड कर रहा है, वो उस वो इंजन नहीं है, इंजन गोल्डफिंच बर्ड को बोला गया है। So option number C goldfinch bird के बारे में यहाँ पे बोला गया है, यहाँ पे कंपेयर किया गया इसको इंजन से। So option number C goldfinch bird is the right option to this question. Next, why were the leaves of the laburnum tree yellow? जो लेबर्नम ट्री है उसकी लीव्स, जो उसकी पत्तियां हैं वो येलो कलर की क्यों हैं? अब आप बोलेंगे मैम हर लीफ जो होती है वो तो ग्रीन कलर की होती है, तो यहाँ पे येलो कलर की लीव्स इसलिए हो गई है लेबर्नम ट्री की, क्यों? क्योंकि सितंबर का महीना है, यानी कि ऑटम सीजन, पतझड़ का महीना है, और इस सीजन में सूख जाती हैं आपकी ट्री की लीव्स और येलो ब्राउनिश कलर की हो जाती है और नई लीव्स ग्रो होने का सीजन आ जाता है। इस वजह से यहाँ पे बोला गया है लेबर्नम ट्री की लीव्स येलो कलर की है। ओके, सो ऑप्शंस हैं कि लेबर्नम ट्री येलो क्यों है, इसके ऑप्शंस है because of the month of September, yes सितंबर के महीने की बात करी गई है, सितंबर का महीना यानी because of the autumn season, पतझड़ का महीना है, यस। न्यू लीव्स ग्रोइंग, क्योंकि अब ये पुरानी पत्तियां सूख के येलो होके गिरेंगी, फॉलिंग हो जाएंगी यानी गिरेंगी और न्यू लीव्स ग्रो होंगी, फ्रेश लीव्स, इसीलिए यहाँ पे बोला गया है। तो बेसिकली ये तीनों ऑप्शंस हैं, तो that means option number D all of the above इसका आंसर होगा। इसी वजह से बोला गया कि लेबर्नम ट्री की लीव्स येलो हैं। So option number D all of the above is the right answer to this question. Next, how was goldfinch body visible? ये जो गोल्डफिंच बर्ड है इसकी बॉडी विजिबल कैसे थी, दिखाई कैसे दे रही थी? अब गोल्डफिंच ऐसी बर्ड है जो पूरी येलो कलर की होती है, ओके, खाली इसके फेस पे ऐसे ब्लैक कलर के स्ट्रैप्स बने होते हैं, यानी लकीरें बनी होती हैं। और इस बर्ड का जो नेस्ट है वो कहाँ है? लेबर्नम ट्री पे, जिसकी लीव्स पूरी येलो कलर की हैं। तो अगर कोई गोल्डफिंच बर्ड जो कि येलो कलर की है और वो येलो कलर की लेबर्नम ट्री पे बैठी हुई है, तो हम उसको आइडेंटिफाई नहीं कर सकते या ढूंढ नहीं सकते कि इस येलो ट्री पे कोई येलो कलर की बर्ड बैठी है, क्योंकि दोनों का कलर येलो ही है। तो फिर कैसे हम आइडेंटिफाई करेंगे कि यहाँ पे ये गोल्डफिंच बर्ड बैठी है? तो हम आइडेंटिफाई करेंगे उसके आइडेंटिटी मास्क से, यानी कि जो उसके फेस पे ब्लैक कलर के स्ट्रैप्स हैं और जो उसके विंग्स ब्लैक कलर के हैं, उससे हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि हाँ ये गोल्डफिंच बर्ड है, क्योंकि इसके मुंह पे ब्लैक कलर के स्ट्रैप्स बने हुए हैं, स्ट्राइप्स बनी हुई हैं ऐसे। तो ये उसका आइडेंटिटी मास्क जैसा है जो भगवान ने उसको ऐसा बनाया है। तो हम उसकी बॉडी को कैसे देख पाएंगे, कैसे विजिबल हो पाएगी ये बर्ड हमको? तो ऑप्शंस है due to its dark black identity mask, क्योंकि इसके फेस पे डार्क ब्लैक ऐसे आइडेंटिटी मास्क जैसे जो स्ट्राइप्स हैं उसकी वजह से, तो यस ये हो सकता है, यही इसकी पहचान है। बाय यूजिंग बाइनोक्यूलर्स, दूरबीन यूज करेंगे हम तब जाके हमको दिखेगी एक गोल्डफिंच बर्ड। तो भैया दूरबीन आप यूज करेंगे वो तो ठीक है, लेकिन हर वक्त थोड़ी दूरबीन लेके जेब में घूमोगे, यस। तो ये उसका, ये कोई रीजन नहीं दिया आपकी पोम में, ये रीजन यही दिया है कि उसके फेस पे ब्लैक कलर के स्ट्राइप्स हैं और ये उसका आइडेंटिटी मास्क है। इस वजह से हम एक laburnum top पे उसको या लेबनम ट्री पे उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि यहाँ एक गोल्डफिंच बर्ड बैठी है। By reaching at the height of the tree, tree के हाइट तक पहुंच जाओ, सीढ़ी लगाओ, ट्री के हाइट तक पहुंच जाओ, बर्ड दिख जाएगी, बैठी रहेगी और उड़ेगी भी नहीं। कुछ भी यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है तो बिल्कुल भी ये रीजन नहीं होगा। नन ऑफ the above हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number A. So option number A is the right option to this question. Next, what is laburnum tree called in Hindi? Laburnum tree को हिंदी लैंग्वेज में क्या बोलते हैं? तो ऑप्शंस हैं अमलतास, यस अमलतास ही इसको बोलते हैं हिंदी में, तो ये एक राइट ऑप्शन है। सेकंड मैंगो, मैंगो तो अपने आप ही एक English वर्ड है, आम का पेड़, तो ये तो हो नहीं सकता। अशोक, नहीं, अशोक भी नहीं होता है। पीपल, पीपल के पत्ते, पीपल का जो पेड़ होता है वो लेबनम ट्री नहीं होता, सो, ये भी आंसर नहीं होगा। तो लेबनम ट्री को, लेबनम ट्री को हिंदी में अमलतास का पेड़ बोलते हैं। That means option number A is the right option to this question. Next, what happened to the bird in the end of the poem? जब पोम एंड हो जाती है, खत्म होती है, तो आखिरी में बर्ड के साथ क्या होता है या बर्ड क्या करती है? तो बेसिकली Chapter में तीन फेजेस बताए गए हैं कि जो लेबर्नम ट्री है बिल्कुल डेथ लाइक स्टिल, यानी बिल्कुल एकदम शांत रहता है, कोई इसमें मूवमेंट नहीं होता, बिल्कुल जैसे डेथ के बाद साइलेंस आ जाता है लोगों की लाइफ में या लोगों की बॉडी में, वैसे ही डेथ लाइक ये ट्री खड़ा रहता है। लेकिन जैसे ही बर्ड आती है तो इस पूरे लेबर्नम ट्री में मूवमेंट और एक्साइटमेंट चालू हो जाता है, क्योंकि उसके बच्चे मूवमेंट करना और चिटरिंग्स एंड चॉपिंग्स करना स्टार्ट कर देते हैं। वो दाना खिला के वापस चली जाती है, तो जैसे ही वो चली जाती है बच्चे भी शांत हो जाते हैं, leaving the tree death like again. तो फिर से पहले डेथ लाइक ट्री होता है, बर्ड आई, ट्री में पूरी एक्साइटमेंट चालू हो गई, बच्चों की चुटुर चुटुर चालू हो गई, और जैसे ही बर्ड वापस गई वापस से tree death like still silent हो गया। ओके, तो जब बर्ड एंड में चली जाती है तो वो leaving the tree death like again, वो छोड़ के चली जाती है दोबारा से दाना ढूंढने के लिए। सो ऑप्शंस है she flew away leaving the tree death like again, तो फर्स्ट ऑप्शन में हमारा आंसर, आंसर मिल गया है कि वो ट्री को छोड़ के चली जाती है फिर से डेथ लाइक जैसा, क्योंकि उसके आने पे तो मूवमेंट और चिटरिंग्स एंड चॉपिंग्स चालू हो जाती है, एक एक्टिव हो जाता है पूरा ट्री उसके यंग वंस से यानी उसके बच्चों की वजह से। She died, आखिरी में ट्री, आखिरी में बर्ड मर जाती है, तो ऐसा तो कुछ मेंशन नहीं है, क्यों मरेगी भाई।
She change the tree for living. आखिरी में वो लेबर्नम ट्री की जगह अपने नेस्ट को और अपने यंग वंस को शिफ्ट करके किसी दूसरे ट्री पे रहने लगती है। तो ऐसा भी कुछ नहीं है, कुछ मेंशन नहीं है ऐसा आपकी पोम में। नन ऑफ द अबव हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number A. Okay, next, what are the sound words used in the poem the laburnum top? आपकी पोम में बहुत सारे साउंड वर्ड्स यूज हुए हैं, क्योंकि बर्ड का आना, बर्ड का जाना, यंग वंस की, यंग वंस जो उसके बच्चे हैं उसकी आवाज़ें, काफ़ी सारे साउंड वर्ड्स यूज हुए हैं। तो वो क्या-क्या साउंड वर्ड्स हैं? ट्रिलिंग्स, यस ट्रिलिंग्स एक वर्ड है जो मेंशन हुआ है आपकी पोम में और ये एक साउंड वर्ड है, वर्ड है। चिटरिंग्स, यस चिटरिंग्स भी एक साउंड वर्ड है और आपकी पोम में यूज हुआ है। विसल चिरप, विसल यानी कि जैसे सीटी जैसी आवाज होती है, तो यस ये विसल चिरप भी एक साउंड वर्ड है और आपकी पोम में यूज हुआ है। सो बेसिकली तीनों वर्ड्स यूज हुए हैं, that means option number D all of the above is the right option to this question. ये सारे साउंड वर्ड्स आपकी पोम में यूज हुए हैं। Next, how did the bird move to the other side of the branch? Branch यानी टहनी, एक टहनी से दूसरी टहनी पे जब बर्ड मूव करती है तो उसकी मूवमेंट को डिस्क्राइब करा गया है आपकी पोम में। तो कैसे मूव होती है, चार ऑप्शंस में देखते हैं। Like a crocodile, bird crocodile जैसे चढ़ के एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच पे जा रही है, ऐसा कोई कंपैरिजन नहीं बताया गया आपकी पोम में। लाइक अ स्नेल, स्नेल यानी बहुत छोटा सा इंसेक्ट जो बहुत स्लोली स्लोली वॉक करता है, तो इतनी स्लो तो बर्ड है ही नहीं कि उसको स्नेल से कंपेयर किया, तो ऐसी कोई कंपैरिजन पोम में नहीं दी है। लाइक अ लिजर्ड, यस ये कंपैरिजन आपकी पोम में दिया गया है कि जो बर्ड है वन ब्रांच से अनदर ब्रांच पे एक लिजर्ड की तरह जाती है। जैसे लिजर्ड कैसी स्लीक है, उसकी मूवमेंट कितनी स्लीक है, इतनी स्लीक तरीके से जाती है कि मतलब लोगों को पता भी नहीं चलता कि एक, एक जगह से दूसरी जगह इतनी फास्ट पहुँच गई लिजर्ड। तो एग्जैक्टली उसी कम, उसी को कंपेयर किया गया है गोल्ड फिंच बर्ड के एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच के मूवमेंट पे। ओके, तो लाइक अ लिजर्ड इसका आंसर है। नन ऑफ द अबव हो नहीं सकता, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया which is option number C. तो एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच पे जब गोल्डफिंच मूव करती है तो वो लाइक अ लिजर्ड मूव करती है, इसी लिजर्ड से उसको कंपेयर किया गया है आपकी पोम में। Next, what instance of alliteration has been used in the poem out of the following options? तो ऑलिट्रेशन कहाँ कहाँ यूज किया गया है आपकी पोम में? तो ऑलिट्रेशन एक तरीके का लिटरेरी डिवाइस है जो यूजुअली, यूजुअली पोम्स में यूज होता है। इसमें क्या होता है, दो या दो से ज्यादा वर्ड्स एक साथ आते हैं और इनके जो पहले पहले लेटर हैं, जो पहले अक्षर हैं हर वर्ड के, वो कॉन्सोनेंट्स होते हैं। आप सबको पता है ए ई आई ओ यू, ये तीनों क्या होते हैं, वावल्स होते हैं। ये पाँच वावल्स होते हैं।
फाइव वावल्स। इन सारे लेटर्स को छोड़ के जितने भी लेटर्स होते हैं वो कॉन्सोनेंट्स होते हैं। तो जब तीन चार वर्ड्स या दो या दो से ज़्यादा वर्ड्स एक साथ पोम की किसी लाइन में यूज होते हैं और उन सारे वर्ड्स के जो फर्स्ट लेटर्स होते हैं वो कॉन्सोनेंट्स होते हैं, उन वर्ड्स को जब साथ में ऐसे यूज होते हैं तो उसे हम कहते हैं ऑलिट्रेशन नाम का लिटरेरी डिवाइस वहाँ यूज हुआ है। सो, यहाँ देखते हैं कि पोम में कहाँ कहाँ ऑलिट्रेशन यूज हुआ है। सितंबर सनलाइट, सितंबर सनलाइट ये वर्ड्स जो है आपकी पोम में यूज हुए हैं और दोनों के जो फर्स्ट लेटर्स हैं वो क्या है, एस, यानी कॉन्सोनेंट है, वावल नहीं है। तो यस, यहाँ पे एक, एक जगह है जहाँ पे ऑलिट्रेशन नाम का ये लिटरेरी डिवाइस यूज हुआ है। Second, tree trembles, of course tree trembles ये भी आपकी वर्ड्स जो हैं, फ्रेजेस आपकी पोम में यूज हुए हैं और दोनों के फर्स्ट लेटर्स हैं टी। अगेन दो ऐसे वर्ड साथ में यूज हुए हैं जिनके पहले दो लेटर्स कॉन्सोनेंट है और सेम है, यानी अगर यहाँ एस है तो यहाँ भी एस आना चाहिए, यहाँ टी है तो यहाँ पे भी टी, और कॉन्सोनेंट होने चाहिए, तो यहाँ भी हुआ है। स्लीक एज अ लिजर्ड, अब स्लीक एज अ लिजर्ड यहाँ पे इनके फर्स्ट लेटर सेम नहीं है सबके, तो ये ऑलिट्रेशन नहीं है। स्लीक एज अ लिजर्ड हुआ सिमिली। सिमिली एक अनदर तरीके का, एक अलग तरीके का लिटरेरी डिवाइस होता है। इसमें क्या होता है, एक चीज को दूसरी चीज से कंपेयर करते हो। जब आप कंपेयर करते हो तो एज या फिर लाइक ऐसे दो वर्ड्स को यूज करते हो। ओके, तो यहाँ पे बर्ड को कंपेयर करा गया है लिजर्ड से और वर्ड क्या यूज हुआ है, एज। तो यहाँ पे ऑलिट्रेशन नहीं, यहाँ पे सिमिली नाम का आपका लिटरेरी डिवाइस यूज हुआ है। Option number D both A and B, तो यस ए एंड बी दोनों सही है, that means option number D is the right option to this question. Okay, तो ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर बी ये दोनों ऐसे ऑप्शंस हैं जहां पे आपका ऑलिट्रेशन नाम का लिटरेरी डिवाइस यूज हुआ है। That means option number D is the right option to this question. Okay, next, how did the poet describe the top of the laburnum tree in the poem the laburnum top? ये जो आपकी पोम है इसमें पोएट ने लेबर्नम ट्री के टॉप को, जो ऊपर वाला टॉप वाला एरिया है, उसको कैसे डिस्क्राइब किया है? तो ऑप्शंस है एंग्री लाइक स्टॉर्म, जो ऊपर का एरिया बहुत एंग्री है, बहुत बहुत हिलता है, जैसे स्टॉर्म, जैसे कोई तूफान आ गया हो, तो ऐसा तो कुछ नहीं था। वो तो डेथ लाइक एकदम साइलेंट स्टिल रहता था। बर्ड के आने पे थोड़ी एक्साइटमेंट जरूर हो जाती थी क्योंकि टॉप पे ही उसका नेस्ट होता था, तो वहां पे थोड़ी मूवमेंट, एक्साइटमेंट, हैप्पीनेस हो जाती थी। लेकिन एंग्री लाइक स्टॉर्म तो कभी भी उसने पोम में कुछ ऐसा डिस्क्रिप्शन नहीं दिया है। Still and silent, still and silent मतलब स्टिल यानी ऐसी चीज जो एक ही जगह रहती है, उसमें कोई मूवमेंट नहीं, और साइलेंट यानी बिल्कुल शांत, तो यस ये बताया गया है। मोशनलेस यानी बिल्कुल मूवमेंट नहीं होना, तो स्टिल का मतलब मोशनलेस ही होता है, स्टिल और मोशनलेस का मीनिंग एक ही होता है। तो ये, ये जो मोशनलेस वाली बात है वो स्टिल एंड साइलेंट में आ गई, तो इसको हम नहीं कंसिडर करेंगे। नन ऑफ द अबव होगा नहीं, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number B, still and silent. इस तरीके से लेबनम ट्री का जो टॉप वाला एरिया है उसको डिस्क्राइब करा गया है आपकी पोम में।
Next, what does the phrase her bared face identity mask mean? आपकी लाइन, आपकी पोम में एक फ्रेज या एक लाइन यूज करी गई है, her bared face identity mask, इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि गोल्डफिंच बर्ड पूरी येलो है और उसका नेस्ट और उसका जो शेल्टर है लेबर्नम ट्री है जो कि पूरा येलो कलर का है। तो लोग कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि यहाँ पे गोल्डफिंच की बर्ड बैठी है? तो उसका आइडेंटिटी मास्क है बर्ड का, और आइडेंटिटी मास्क ये है कि उसके फेस पे ऐसे ब्लैक कलर के स्ट्राइप्स बने हुए हैं और ये स्ट्राइप्स देख के ही ब्लैक कलर के जब हम देखते हैं तो हमको आइडेंटिफाई कर पाते हैं कि हाँ यहाँ कोई एक बर्ड पे गोल्ड, ट्री पे गोल्डफिंच बर्ड बैठी हुई है। तो यही इसका आइडेंटिटी मास्क है जिससे हम उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं या पहचान सकते हैं। तो ऑप्शंस है because she was white in colour, इसका इस लाइन का मतलब है कि वो वाइट कलर की है बर्ड, बिल्कुल भी नहीं, कब से बोल रहे हैं भैया येलो कलर की बर्ड है। Due to her dark coloured yellow body, क्योंकि उसकी पूरी बॉडी बहुत डार्क येलो कलर की है, तो ये तो हमें पता है, लेकिन फेस तो ब्लैक कलर का है उसका, यानी स्ट्रिप्स बनी हुई है, स्ट्राइप्स बनी हुई है, तो ये ऑप्शन नहीं हो सकता। Bird's face became her identity and symbol of recognition, ये जो बर्ड का फेस है, जो उसका चेहरा है, यही गोल्डफिंच बर्ड की आइडेंटिटी है, क्योंकि उसके चेहरे पे ब्लैक कलर के स्ट्राइप्स बने हुए हैं, तभी हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि हाँ ये गोल्डफिंच बर्ड बैठी है, और वही उसका सिंबल ऑफ रिकग्निशन है, यानी कि ये वो सिंबल है उसकी पूरी बॉडी पे जिसको, जिससे हम उसको रिकग्नाइज कर सकते हैं, यानी पहचान सकते हैं। So yes, this is the right option. All of the above नहीं हो सकता, क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number C. तो इस लाइन का ये मीनिंग है। Next, what is the dominant colour used in the poem? पूरी पोम में एक डोमिनेंट कलर यानी एक ऐसे कलर के बारे में बार-बार बात हुई है जो बहुत ज्यादा यूज हुआ है। तो पोम में लेबर्नम के बारे में, लेबर्नम ट्री के बारे में बात हुई है जो येलो कलर का है, सनलाइट के बारे में बात हुई है जो येलो कलर की है, गोल्ड फिंच के बारे में, बर्ड के बारे में बात हुई है जो येलो कलर का है। यस, तो ये येलो कलर काफी डोमिनेंट है पूरी पोम में, यानी इसके बारे में ज्यादा से ज्यादा बात हुई है। तो ऑप्शंस हैं येलो, ऑरेंज, ब्लैक या ग्रीन। कौन सा ऐसा कलर है जो बहुत ज्यादा यूज हुआ है पोम में? तो आंसर है option number A yellow. So option number A yellow is the right option to this question. Next, the title of the poem the laburnum top belongs to. ये जो पोम का टाइटल है, जो पोम का नाम है लेबर्नम टॉप, ये किसको बिलोंग करता है? तो ऑप्शंस हैं a short tree with hanging branches, इसमें एक छोटे ट्री की बात हो रही है, छोटा सा ट्री जिसमें बहुत सारे ब्रांचेस यानी टहनियां ऐसे हैंग कर रही हैं। तो यस, हम कह सकते हैं कि इस तरीके के एक ट्री के बारे में बात हो रही है। A tree like an oak, एक ऐसे ट्री की बात हो रही है जो ओक ट्री जैसा दिखता है। तो ओक ट्री बिल्कुल अलग है भाई आपके लेबर्नम ट्री से, उससे बिल्कुल कंपैरिजन नहीं किया हुआ है, तो ये ऑप्शन नहीं हो सकता। अ प्लांट विथ थॉर्न्स, एक छोटे से प्लांट की बात हो रही है, इस तरीके के प्लांट की जिसमें बहुत सारे थॉर्न्स और कांटे हैं, तो ऑब्वियसली ये इस तरीके के पेड़ की भी कोई डिस्क्रिप्शन नहीं दी आपकी पोम में। A vine with beautiful flowers, vine यानी बेल, एक छोटी सी बेल की बात हो रही है जिसमें छोटे छोटे इस तरीके से फ्लावर्स दिए हुए हैं, तो इस तरीके के लेबर्नम ट्री के बारे में कुछ बात हो रही है पोम में, तो ऐसा तो कुछ भी नहीं बोला है। सो बेसिकली इस पोम में किसके बारे में बात हो रही है, एक short tree with hanging branches, इस तरीके के एक लेबर्नम ट्री के बारे में बात हो रही है। सो, आपका आंसर है option number A, a short tree with hanging branches, उसी की बात हो रही है आपकी इस पोम में। Okay, next question, how was the tree standing in the month of September? ये जो लेबर्नम ट्री है वो सितंबर के मंथ में कैसा खड़ा हुआ था? तो बिल्कुल साइलेंट, बिल्कुल डेथ लाइक जैसा खड़ा हुआ था। बर्ड जब आती थी तो उसमें थोड़ा एक्साइटमेंट हो जाती थी क्योंकि उसके छोटे छोटे यंग वंस चिटरिंग्स करते थे, लेकिन साइलेंट एंड स्टिल ऐसा ही डिस्क्रिप्शन दिया गया कि मंथ ऑफ सितंबर में लेबर्नम ट्री ऐसा ही सनलाइट के अंडर ऐसे ही खड़ा था। तो ऑप्शन है हैप्पी, बहुत हैप्पी ट्री था क्या वो? बिल्कुल भी नहीं। स्टिल यानी जिसमें कोई मूवमेंट नहीं है, कोई मोशन नहीं, कोई पत्तियां नहीं मूव हो रही, कुछ नहीं। तो यस, स्टिल एक ऐसा वर्ड यूज हुआ है लेबर्नम ट्री को डिस्क्राइब करने के लिए आपकी पोम में। डेथ लाइक, यस, ऐसा ट्री जैसा डेथ के बाद बिल्कुल मूवमेंट नहीं होता, बिल्कुल साइलेंट हो जाती है इंसान, एग्जैक्टली उसी तरह लेबर्नम ट्री को भी डिस्क्राइब करा गया। D, both B and C, yes, तो बी एंड सी दोनों है, that means option number D is the right option to this question. So option number D, both B and C is the right option to this question. So children, here we come to the end of this session. I hope आपको सारे MCQs अच्छे से समझ में आ गए होंगे। आप चाहें तो हमारे वीडियोस यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, वहाँ नहीं मिले तो गूगल पे जाइए, वेबसाइट का नाम डालिए magnet brains डॉट कॉम। जैसे ही Magnet Brains का आप नाम डालेंगे इस तरीके से एक पेज आपके सामने आएगा। आपको अगर English में ये हॉर्नबिल के ऑप्शन के वीडियोस देखने या स्नैपशॉट्स के वीडियो देखने तो उस पर क्लिक करिए। फॉर एग्जांपल आपको हॉर्नबिल बुक के वीडियोस देखने तो उस पर क्लिक करिए। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने ये लिस्ट ऑफ वीडियोस आ जाएंगी जो कि हमने आपके लिए रिकॉर्ड करी। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो मेरा वीडियो आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। सो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि अगर यूट्यूब पे इजीली आपको वीडियोस नहीं मिल रहे हैं तो इजीली आप वेबसाइट से कैसे एक्सेस कर सकते हैं। And do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel. तब तक के लिए bye bye and take care.